ओके स्टूडेंट्स, सो आज हम uh, शुरू करेंगे क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट का क्रिटिसिज्म। क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट को uh, जो क्रिटिसाइज किया गया है उसके बारे में देखेंगे। सो, पहला क्रिटिसिज्म आता है फ्रॉम वेस्टरमार्क। वेस्टरमार्क ने मोर देन 250 कल्चर्स को, मोर देन 250 सोसाइटीज को स्टडी किया था और फिर वो कंक्लूड करते हैं कि जैसा कि क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट ने बताया कि मोनोगैमी जो है, one male and one female की जो मैरिज, वन मोनोगैमी, ये मैरिज का आखिरी स्टेज है जो कि सिर्फ एडवांस्ड सिविलाइज्ड कल्चर्स में जैसे कि इंग्लैंड में, ब्रिटेन में, यूरोप में यहाँ से देखने को मिलती है, बाकी जगहों पे नहीं मिलती है। Monogamy is the final stage of marriage. So इसके बारे में वेस्टरमार्क ने बताया कि नहीं, ऐसा नहीं है। Monogamy and nuclear families are found even in many primitive cultures. In fact Eskimos जो आ, जिस टाइम पे टाइलर स्टडी कर रहे थे उस टाइम पे, जिस टाइम पे क्लासिकल इवोल्यूशन स्टडी कर रहे थे उस टाइम पे एस्किमोज, एस्किमोज को अभी हम कहते हैं इनुइट्स। एस्किमोज शब्द अब रिजेक्ट वो हो गया है, आउटडेटेड हो गया, अभी इनुइट्स वर्ड यूज करते हैं। सो इनुइट्स उस टाइम पर भी क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट के टाइम पे एटीन सिक्सटी सेवेंटीज इस टाइम पे भी इनुइट्स जो थे वो हंटिंग गैदरिंग कर रहे थे, but they were like hunter gatherers. वो वेस्टर्न कल्चर्स के जैसे सिविलाइजेशन में काउंट नहीं होते थे, फिर भी they had nuclear families and they had monogamy. In fact Amber and Amber लिखने वाले एम्बर कहते हैं कि मोनोगैमी जो है, और monogamy is not a human invention. Monogamy मतलब एक पार्टनर, एक मेल और एक फीमेल एक साथ रहना, ये कोई इंसानी इन्वेंशन नहीं है, इंसानों ने पहली बार ऐसा नहीं किया है। हर वो जानवर, एवरी एनिमल जिसमें हम देखते हैं postpartum feeding difficulty, postpartum, partum P A R T U M, postpartum feeding difficulty, मतलब जिसमें भी, जिस भी प्राणी में, जिस भी एनिमल में, वो जानवर हो सकता है, कोई चिड़िया भी हो सकती है, जैसा कि सारस क्रेन है उत्तर प्रदेश वाला, उत्तर प्रदेश का जो state enemy, state, state animal है उत्तर प्रदेश का, वो भी सारी जिंदगी उसका एक ही पार्टनर रहता है, मेल फीमेल जिंदगी भर एक ही पार्टनर बनाते हैं, और अगर एक पार्टनर मर जाए तो फिर दूसरा भी दोबारा फिर कोई पार्टनर नहीं बनाता वो। तो हर वो एनिमल जिसमें पोस्टपार्टम फीडिंग डिफिकल्टी होती है, what is postpartum feeding difficulty? Birth देने के बाद कुछ समय तक जो फीमेल होती है उसको डिफिकल्टी होती है, वो पेन में रहती है, वो खाना ला नहीं जुगाड़ कर सकती अपने लिए और अपने छोटे बच्चे नवजात शिशु के लिए खाना और प्रोटेक्शन का इस्तेमाल, आ, खाना और प्रोटेक्शन का जुगाड़ जो नहीं कर सकती है फीमेल, उसके साथ में एक मेल पार्टनर रहता है ताकि वो स्पीसीज सर्वाइव करे। तो ऐसे बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनमें पोस्टपार्टम फीडिंग डिफिकल्टी होता है, जिसमें फीमेल बच्चा पैदा करने के बाद कुछ दिनों तक खाना जुगाड़ नहीं कर सकती है। तो ऐसे एनिमल्स तभी सर्वाइव करते हैं जब उनके में एक मेल पार्टनर रहता है जो उस टाइम पे उनका देखभाल करता है, केयर करता है। एग्जाम्पल बताया मैंने सारा, सारस क्रेन जो है। So it is not a human invention. Franz Boas, so so it's, अगर ये ह्यूमन इन्वेंशन नहीं है तो फिर इसको ह्यूमन सिविलाइजेशन का you know final stage बताना गलत होगा, ठीक है। ओके, फ्रांज बोआज जिनको हम फादर ऑफ फील्ड वर्क कह सकते हैं anthropology में, क्योंकि फील्ड वर्क को आगे जाके मैलिनोस्की ने काफी सुधारा, काफी उसका काफी उसमें, उसमें you know उसके स्टैंडर्ड्स लेआउट किए कि कैसे फील्ड वर्क करना है कैसे नहीं करना है। लेकिन मैलिनोस्की के तकरीबन दस साल पहले, दस बीस, दस बीस साल पहले फ्रांज बोआज फील्ड वर्क कर रहे थे। आ, वही इनुइट्स एस्किमोस को स्टडी कर रहे थे, वो वहाँ जाकर काफी महीनों रहे थे, वो उनके साथ फील्ड वर्क कर रहे थे। सो वो सबसे बड़े सपोर्टर थे फील्ड वर्क के। तो फ्रांज बोआज ने क्रिटिसाइज किया हुआ है क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट को as arm chair anthropologist. Classical evolutionist को आर्म चेयर एंथ्रोपोलॉजिस्ट कहते हैं। ये लोग आराम से अपनी आराम कुर्सी में बैठ के, आर्म चेयर में बैठ के anthropology की थ्योरी बनाते थे, फील्ड में नहीं जाते थे फील्ड वर्क करने, ऐसा फ्रांज बोआज कहते हैं। और रियलिटी में सिर्फ मॉर्गन को छोड़ के, एल एच मॉर्गन ने फील्ड वर्क किया था, इरोकोइज इंडियन ट्राइब्स हैं उनके, उनमें फील्ड वर्क किया था उन्होंने। उनको मॉर्गन को छोड़ के बाकी जो क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट हैं, टाइलर है या फिर फ्रेजर है या फिर मेन, इन लोगों ने फील्ड वर्क नहीं किया था। इनको तो फिर इन, इनकी थ्योरीज कहाँ से आती थी? इनकी थ्योरीज आती थी सेकेंडरी सोर्सेज से। इनका सोर्स क्या था? देखिए ये 1850, 60, 70s, 80s, 90s, ये कॉलोनी कॉलोनियलिज्म का टाइम था। ये टाइम था कॉलोनीज का, जहाँ पे ब्रिटिश और दूसरे यूरोपियन पावर्स इन जो अफ्रीका, साउथ अमेरिका, एशिया को कॉलोनाइज किया हुआ था। तो फॉर एग्जाम्पल इंडिया में बहुत सारे ब्रिटिश कॉलोनाइजर्स थे। ये जब वापस जाते थे यहाँ से चिट्ठियाँ भेजते थे या अपनी डायरीज में लिखते थे या जो भी ये अपने ट्रैवलॉग्स में, अपनी you know travel files में लिखते थे। सो ये सारे रिकॉर्ड्स लेकर जब ये लोग जब ये लोग जाते थे ब्रिटेन में, तो स्पेशली ईस्ट इंडिया कंपनी के जो वर्कर्स थे उनसे इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके जो टाइलर हैं या फ्रेजर हैं ये लोग अपनी थ्योरीज बनाते थे। सो इनका जो सोर्स था वो सेकेंडरी सोर्स था, सोर्स कोई और कलेक्ट करता था, ये सिर्फ उसके ऊपर थ्योरीज बनाते थे, खुद फील्ड में नहीं जाते थे। अच्छा, बोआज ने comparativeapproach को भी क्रिटिसाइज किया है, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ये समझना जरूरी है। बोआज ने कहा कि अगर दो कल्चर्स बहुत सिमिलर दिखते हैं तो भी हम उनको कंपेयर नहीं कर सकते हैं। इसका एक एग्जाम्पल देते हैं। देखिए ये क्या करते थे हमारे जो क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट थे, ये कल्चर्स को कंपेयर करते थे। जैसा कि मैंने बताया comparativemethod में क्या करते थे ये, कि अगर एक इनको आर्कियोलॉजी में खुदाई करते हुए यूरोप में एक अगर ऐसा टूल मिला स्टोन का ऐसा टूल मिला, इसका क्या यूज था उनको पता नहीं चल रहा है। तो वो क्या करेंगे, एक मॉडर्न ट्राइब को देखेंगे, अभी कोई ट्राइब क्या ऐसा टूल इस्तेमाल करती है, अगर करती है वो भी तो कैसे करती है, अच्छा इसको मिट्टी खोदने में इस्तेमाल करते हैं। तो आज जो ट्राइब है वो मिट्टी खोदने में इसका इस्तेमाल करती है, मतलब हमारे यूरोप में जो हमारे एंसेस्टर्स थे हजारों वर्ष पहले जिनका टूल मिला है वो भी इसको मिट्टी खोदने के लिए ही इस्तेमाल करते थे। सो आज की मॉडर्न ट्राइब्स को यूरोपियन एंसेस्टर्स समझ के उस तरह से कंपेयर करके स्टडी करना, ये comparativemethod था। सो सिमिलैरिटी जितनी भी सिमिलर दिखे आप दोनों कल्चर्स को कंपेयर नहीं कर सकते, ये बोआस कहते थे। मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ, ये एग्जांपल बोआस का दिया हुआ नहीं है, ये मेरा दिया हुआ, दिया हुआ एग्जांपल है। अभी आप देखिए जो भी वेस्टर्न वर्ल्ड है, अ, यूरोप, अमेरिका, यहाँ पे एक बहुत एक मूवमेंट पॉपुलर हो रहा है, गो वीगन। लोग वीगन बन रहे हैं बहुत सारे। वीगन क्या होता है, वो लोग जो कोई भी एनिमल प्रोडक्ट का सेवन नहीं करते, ना मीट खाते हैं, ना अंडे, ना मछली, ना मिल्क या मिल्क प्रोडक्ट्स, एनिमल से आने वाला कोई भी प्रोडक्ट नहीं खाते हैं, उनको वेगन कहते हैं। तो फॉरेन में लोग वेगन क्यों हो रहे हैं? फॉरेन में वीगन हो रहे हैं तो वीगन जो होंगे ऑब्वियसली वो बीफ खाना बंद करेंगे, and beef is one of the biggest, uh, sources of protein in, uh, western world. America, Europe में उनका प्रोटीन का सबसे बड़ा सोर्स बीफ होता है। सो, अब जो लोग वीगन हो रहे हैं वहाँ पे वो बीफ छोड़ रहे हैं, बट वो वीगन क्यों हो रहे हैं, उनका कारण क्या है? उनका कारण है नंबर वन हेल्थ। वो स्टडीज में देख रहे हैं कि red meat is not good, specially beef is not good, so health के लिए छोड़ रहे हैं। दूसरा कारण है कंपैशन, कुछ लोग हैं एनिमल के प्रति दया सहानुभूति के चलते छोड़ रहे हैं। और तीसरा है, अ, इन्वायरमेंट, because ये आप पढ़ेंगे अपने इन्वायरमेंट इकोलॉजी में कि मीट इंडस्ट्री इन्वायरमेंट इकोलॉजी को सबसे ज़्यादा डिग्रेड करती है। One of the worst enemies of environment is meat industry. So इन कारणों के चलते वो बीफ खाना छोड़ रहे हैं। सो मान लीजिए आज से 200 साल बाद, 200 इयर्स फ्रॉम टुडे, 2224 एडी में कोई जाता है अमेरिका में और वो देखता है कि अच्छा लोग बीफ, बहुत सारे लोग बीफ नहीं खा रहे हैं, मेजोरिटी ऑफ लोग बीफ नहीं खा रहे हैं। वो इंडिया में आता है, देखता है सेम चीज़ की अच्छा मेजोरिटी ऑफ लोग बीफ नहीं खाते, खा रहे हैं। तो वो क्या कंक्लूड कर सकता है कि अच्छा सिंस यूएस और India majority of the people in the year 2024, 2224 beef नहीं खा रहे हैं, तो ये दोनों सोसाइटीज में बीफ नहीं खाने का कारण एक ही होगा। इंडियंस जिसलिए बीफ नहीं खा रहे हैं that reason is same as Americans क्यों नहीं खा रहे हैं, ये कंक्लूड करना बिल्कुल गलत होगा। ऑल्दो ऊपर से देखने में सुपरफिशियली सतह पे लग रहा है कि हाँ सिमिलर है, दोनों नहीं खा रहे हैं, बट कारण टोटली अलग है। इनका कारण है हेल्थ, कंपैशन, इन्वायरमेंट वेस्ट में, और इंडिया में कारण है रिलीजियन।
मेजोरिटी ऑफ जो पॉपुलेशन वो हिंदू है और वो रिलीजन के, के चलते बीफ नहीं खाते हैं। सो, दो सोसाइटीज को कंपेयर नहीं कर सकते हैं जितना भी सिमिलर दिखे वो, क्योंकि दोनों सोसाइटीज आज एक जगह पे दिख रही हैं बट उनका वहाँ पे पहुँचने का रास्ता अलग-अलग है, उनका हिस्टोरिकल सर्कमस्टेंसेस टोटली अलग रहा है। उसीलिए फ्रांस बोएज का जो स्कूल है, स्कूल ऑफ थॉट, उसको हम हिस्टोरिकल पार्टिकुलरिज्म भी कहते हैं, क्योंकि वो कहते थे कि हर एक सोसाइटी का अपना पर्टिकुलर अलग हिस्ट्री होता है और सब नो उनको कंपेयर नहीं कर सकते। सो comparativemethod का क्रिटिसिज्म है यहाँ पे। अगला क्रिटिसिज्म आता है फंक्शनलिस्ट के द्वारा। फंक्शनलिस्ट को हम पढ़ेंगे कुछ, अ, आने वाले क्लासेस में। Mostly, Malinowski, one of the greatest anthropologist, और Radcliffe Brown. Criticism specially Malinowski ने किया है। आपको याद होगा survivals, survivals के बारे में क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट ने कहा था कि कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस हैं, कुछ ऐसे कस्टम्स हैं जिनका फंक्शन खत्म हो चुका है, आज उसका फंक्शन नहीं है, पास्ट में फंक्शन हुआ करता था, आज फंक्शन नहीं है, फिर भी वो फॉलो किया जा रहा है एज अ हैबिट। एग्जाम्पल था कुवेड। सो जिनको समझ में नहीं आ रहा वो, अ, पिछला वीडियो देखेंगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। सो मैलिनोस्की कहते हैं कि कोई भी ऐसा प्रैक्टिस या कोई भी ऐसा कस्टम, कोई भी ऐसा you know cultural element जिसका फंक्शन नहीं है वो सर्वाइव ही नहीं करेगा। सब कुछ कुछ ना कुछ फंक्शन परफॉर्म करता है, उसलिए सर्वाइव करता है। Everything around us, tangible intangible, कुछ भी हमारे चारों तरफ है, कल्चर का कोई भी हिस्सा, उसका कुछ ना कुछ फंक्शन है। जिसका फंक्शन नहीं है वो सर्वाइव ही नहीं करेगा। तो जो सर्वाइव कर रहा है उसका जरूर फंक्शन है, आप उसको नहीं कह सकते कि उसका कोई फंक्शन है, आ, फंक्शन के बिना सर्वाइव कर रहा है। तो ये survivals वाला कॉन्सेप्ट को मैलिनोस्की ने झुटला दिया, बोला कि ये गलत है। rethinking, मैलिनोस्की ने ये भी, ये भी कहा कि आप जो rethinking कर रहे हैं, आ, जैसा कि मैंने बताया ड्रीम और डेथ को लेके, सपना कहाँ से आता है और कुछ लोग सो जाते हैं तो फिर उठते नहीं, ड्रीम और डेथ, और फिर ऐसा करते करते वो सोल का पूजा करना, फिर एनिमिज्म स्टार्ट होना, जो मैंने बताया था। सो इसमें टाइलर क्या कर रहे थे, rethinking कर रहे थे। वो बोल रहे थे कि, आ, केवमैन, गुफा में बैठा हुआ एक आदमी हजारों साल पहले ऐसा सोच रहा होगा। सो इस तरह का जो rethinking है इसको प्रूव नहीं कर सकते, कोई चांस नहीं है, because हम जस्ट इसको just this is just conjecture, ये जस्ट एजम्पशन है। यस, सो सो मैलिनोस्की कहते हैं कि मिस्टर टाइलर आप क्या कर रहे हैं, दस हजार साल पहले गुफा में बैठा हुआ वो हंटर गैदरर है, उसे शिकार करना है, मेटिंग करना है, खाना खाना है, सोना है, अपने आप को बचाना है, ये सब चीजें में पड़ा हुआ है। वो उसके पास टाइम नहीं है कि वो एज अ फिलोसोफर बैठ के चिंता विचार करे कि यार वो मैं सोया तो उठ गया, वो नहीं उठा, मेरी आत्मा कहाँ गई थी, कितनी पावरफुल है, चलो उसकी पूजा करते हैं। Primitive man was not a philosopher, rethinking का मेथड वाज गलत, ये क्रिटिसिज्म है।
साइकिक यूनिटी कॉन्सेप्ट जो कहा था क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट ने कि इंसान का दिमाग हर जगह एक ही तरह से सोचता है, सिमिलर कंडीशंस में, सिमिलर सिचुएशंस में हर जगह एक ही तरह से दिमाग सोचता है, उसीलिए हर जगह कल्चर एक ही लाइन में फ्लो करता है। वेदर इट इज अफ्रीका, जहां भी है, हर जगह बता रहे हैं कि यू नो पहले हंटिंग गैदरिंग, फिर पैस्टोरलिज्म, फिर एग्रीकल्चर, फिर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, या पहले यू नो स्टोन एज, फिर कॉपर ब्रॉन्ज एज, फिर आयरन एज, फिर इंडस्ट्रियल एज। हर जगह एक ही पैटर्न फॉलो हो रहा है बिकॉज हर जगह इंसान का दिमाग एक ही तरह से चलता है। लेकिन डिफ्यूशनिस्ट कहते हैं कि नहीं, ये गलत है। साइकिक यूनिटी, साइकिक यूनिटी ऐसी कोई चीज नहीं है। क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट कहते थे कि हर जगह, वो कोई भी जगह हो, या कॉन्टिनेंट ए है, या ए महाद्वीप या बी महाद्वीप या सी महाद्वीप, हर जगह इंसान एक ही चीज करता है बिकॉज हर जगह उसका दिमाग एक ही तरह से सोचता है। यानी अगर एग्रीकल्चर हुआ तो यहाँ भी एग्रीकल्चर का इन्वेंशन हुआ, आविष्कार हुआ, यहाँ भी एग्रीकल्चर खेतीबाड़ी का आविष्कार हुआ, यहाँ भी आविष्कार हुआ, सबने आविष्कार किया, किसी ने किसी दूसरे से नहीं सीखा। So everywhere man is inventive, हर जगह इन्वेंशन हो रहा है। लेकिन क्लास, अ, डिफ्यूशनिस्ट जो क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, वो डिफ्यूशनिस्ट कहते हैं कि मैन इतना इन्वेंटिव भी नहीं है यार, मैन हर जगह आविष्कार नहीं करता, आविष्कार बहुत कम जगह, आविष्कार किसी एक जगह पे होता है और फिर चारों तरफ वो फैल जाता है। सो हर जगह पे आविष्कार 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 आविष्कार, हर जगह पैरेलल आविष्कार नहीं होते हैं, ये पैरेलल लाइंस नहीं होती हैं, लाइंस ऐसी होती हैं, आविष्कार एक जगह पे होता है और फिर वहां से चारों तरफ फैल जाती हैं, लाइंस इस तरह से डाइवर्ज करती हैं। ठीक है, एक जगह पे आविष्कार और चारों तरफ फैल जाना। एक उदाहरण बताता हूँ। अगर हम लेते हैं, मान लीजिए, ठीक है, ओके, सो मोर और लेस ये ओल्ड वर्ल्ड हो गया, न्यू वर्ल्ड बनाने की जरूरत नहीं है, अमेरिकाज बनाने की जरूरत नहीं है, इससे हमारा हो जाएगा। सो राइस यानी गेहूं, आ, धान, पैडी, राइस, चावल, उसका इन्वेंशन समवेयर ईस्टर्न चाइना में, आ, चाइना में कहीं पे हुआ था, not eastern China, China, southern China में कहीं पे आविष्कार हुआ था, और फिर वो चारों तरफ स्प्रेड हुआ, और स्प्रेड होते हुए ईस्टर्न इंडिया में भी, पूर्वी भारत में भी आया। इस तरह से गेहूं और बार्ली, जौ और गेहूं की खेती समवेयर यहाँ पे इजराइल में वाला जो आज का इलाका है यहाँ पे हुआ, फिर वहां से मेसोपोटामिया, वहां से अफ्रीका, वहां से यूरोप, वहां से एशिया, और वेस्टर्न, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में भी पहुंचा। सो, आविष्कार बहुत लिमिटेड जगहों पे होते हैं, बहुत कम जगहों पे, और वहां से चारों तरफ फैल जाते हैं। सो, बाकी जगह के लोग क्या कर रहे हैं, कॉपी कर रहे हैं, इमिटेट कर रहे हैं। आविष्कार कोई कर रहा है और बाकी लोग उसको कॉपी करके इमिटेट करके सेम टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं। So man is not an inventor, not an inventor. हर जगह एक ही तरह दिमाग चलता है और हर जगह इन्वेंशन होता है, ऐसा नहीं होता है। Man is more of an imitator. इंसान कॉपी ज्यादा करता है, आविष्कार कम करता है, ये डिफ्यूजनिस्ट कहते हैं। सो सिंस हर जगह कॉपी हो रहा है तो कोई कल्चर पैरेलल्स या कोई साइकिक यूनिटी नहीं है। आविष्कार एक जगह हो रहा है और बाकी जगह पे वो डिफ्यूजन के थ्रू फैल रहा है, लोग आइडियाज को लेके जा रहे हैं, कॉपी कॉपी कर रहे हैं। अच्छा, और जो साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड है, इसका एक और क्रिटिसिज्म है कि अगर साइकिक यूनिटी ही होती, हर जगह इंसान का दिमाग एक ही तरह से सोचता, तो फिर वेरिएशन कहाँ से आता है? कल्चर्स अलग अलग क्यों है? वेस्टर्न कल्चर्स ईस्टर्न कल्चर्स में फर्क क्यों है? Chinese cultures, Indian culture, American culture, हर जगह कल्चर अलग अलग क्यों है? अगर हर जगह दिमाग एक ही तरह सोचता तो सारे कल्चर एग्जैक्टली एक ही जैसे होते, बट ये वेरिएशंस कहाँ से आती हैं? Psychic unity can not explain variations, ये भी क्रिटिसिज्म है। यूनिलीनियर प्रोग्रेसिव, क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट ने बताया था कि कल्चर्स हर जगह एक स्ट्रेट लाइन में जाते हैं और हमेशा प्रोग्रेसिव, हमेशा इंप्रूवमेंट होता रहता है। सैवेजरी, बारबेरिज्म, सिविलाइजेशन, ठीक है, हमेशा एक लोअर स्टेज से अपर स्टेज की तरफ हमेशा एक प्रोग्रेस, इंप्रूवमेंट होता रहता है। इसको बोलते हैं unilinear progressive movement of culture. लेकिन इसको भी क्रिटिसाइज किया गया है। यूनिलीनियर, हर जगह सेम लाइन फॉलो नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल अफ्रीका में कोई सेपरेट कॉपर ब्रॉन्ज एज नहीं है, वहां पे स्टोन एज के बाद कॉपर, ब्रॉन्ज और आयरन एक साथ मिल, देखने को मिलता है। ऐसा नहीं है कि स्टोन उसके बाद कॉपर ब्रॉन्ज उसके बाद आयरन, ऐसा नहीं है। वहां पे कॉपर ब्रॉन्ज और आयरन दोनों एक साथ मिले। सो हर जगह सेम स्टेजेस नहीं है, कहीं कहीं पे स्टेजेस अलग भी हैं, ठीक है। और इंपीरियल इंकाज, जो आपके आज का जो साउथ अमेरिका मैक्सिको है, वहां पे एक सिविलाइजेशन हुआ करती थी। ये लोग प्रॉपर सिविलाइजेशन थे, बट प्रॉपर सिविलाइजेशन होने के बावजूद you know इनके पास चक्का नहीं था, आयरन नहीं था, ये सब नहीं था, सो राइटिंग भी नहीं थी। सो मॉर्गन ने बताया था कि, मॉर्गन कहाँ चले गए? अच्छा, मॉर्गन को हम अगले क्लास में पढ़ने वाले हैं, बट फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अच्छा, खुल नहीं रहा लग रहा है। ओके, सो मॉर्गन, ये हम अगले क्लास में करेंगे, फिर भी मैं देख बता देता हूँ। सो मॉर्गन ने बताया था कि जैसे जैसे हम इम्प्रूव करते हैं, ऊपर जाते हैं, वैसे वैसे ये स्टेजेस फॉलो होते हैं। इनको डिटेल में हम नेक्स्ट क्लास में समझेंगे। अभी यहाँ पे सिर्फ आप ये देखिए कि सैवेजरी, बारबेरिज्म, सिविलाइजेशन, ऐसे हम ऊपर में इंप्रूव कर रहे हैं, वैसे साथ में हमारा टेक्नोलॉजी भी इंप्रूव हो रहा है। तो टेक्नोलॉजी में राइटिंग कब आती है? राइटिंग आती है जब हम सिविलाइज्ड हो जाते हैं। सिविलाइजेशन के पहले ही जब हम बारबेरिज्म में होते हैं उस टाइम पे हमें आयरन हमने खोज लिया होता है, ठीक है, और ये सब। लेकिन हम देखते हैं कि जो इंका सिविलाइजेशन है वो प्रॉपर सिविलाइजेशन थे, वहाँ पे सब कुछ शहर की तरह शहर थे, यहाँ पे शहरों में लोग रहते थे, लेकिन उनके पास ना तो राइटिंग थी, ना तो आयरन था, ना ही पॉटरी थी, बिकॉज उन्होंने व्हील का, चक्के का आविष्कार भी नहीं किया था, बिना चक्के के पॉटरी नहीं बनती थी। सो विदाउट इन स्टेजेस को पाए बिना वो स-, अ, पहुँच गए थे, यू नो, सिविलाइजेशन के स्टेज पे पहुँच गए थे। So everywhere same stages follow नहीं होते हैं। ये भी क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट का क्रिटिसिज्म है। ओके, और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है एथनोसेंट्रिज्म। What is ethnocentrism? इसके ऊपर एक सेपरेट टॉपिक होना चाहिए, बट मैं, अ, शॉर्ट में बता दूँगा। एथनोसेंट्रिज्म, एथनो मीन्स कल्चर और सेंट्रिज्म केंद्र में रखना, अपने कल्चर को केंद्र में रखना। सो, ये सोचना कि मेरा कल्चर ही सबसे सुपीरियर है, म-, हमारे कल्चर का खाना सबसे सुपीरियर है, हमारे कल्चर का रहन सहन, कपड़ा, हमारा धर्म, हमारी भाषा, हमारी बोली, सब कुछ हमारा सबसे सुपीरियर है, बाकी सब लोग हमसे इंफीरियर हैं, हम सबसे बेहतर हैं। ठीक है, हमारे यहाँ पे जो मैरिज का कस्टम्स है वो सबसे बेटर है, हमारे यहाँ पे जो रिलीजन है वो सबसे बेटर है। ऐसा, ऐसा एथनोसेंट्रिज्म बहुत जगह देखने को मिलता है। हर कोई सोचता है कि वो उन, उनका कल्चर सबसे अच्छा है, ठीक है। एंड इसका उल्टा है कल्चरल रिलेटिविज्म, जहाँ आप ऐसा नहीं सोचते कि आप सबसे सुपीरियर हैं, आप सोचते हैं कि हम अलग हैं, वो अलग हैं, और वो जो फॉलो कर रहे हैं उसका उनका अपना कारण है, हम जो फॉलो कर रहे हैं हमारा अपना कारण है। उनके कल्चर के लिए वो जो कर रहे हैं वो सही है, हमारे कल्चर के लिए हम जो कर रहे हैं वो सही है। सो ये बोलते हैं कल्चरल रिलेटिविज्म। इसको बाद में मैं डिटेल में पढ़ेंगे जब हम फ्रांस बोएस के बारे में पढ़ेंगे। सो एथनोसेंट्रिज्म का मतलब होता है एक नेगेटिव कॉन्सेप्ट है कि अपने आप को सबसे सुपीरियर समझना। तो क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट ने जो टर्म यूज किया है अपने यूरोप, अमेरिका जहाँ पे वो रहते थे, अपने सिविलाइजेशन के लिए उन्होंने शब्द यूज किया है सिविलाइजेशन, सभ्यता। और बाकी Asia, Europe, Asia, Africa, Australia, वहाँ के ट्राइब्स के लिए उन्होंने वर्ड यूज किया है सैवेजरी, बारबेरिज्म। सब सैवेज और you know barbaric people बाकी लोगों को समझ रहे हैं, मतलब बाकी जंगली आदि, यू नो मतलब जंगली, यू नो जंगल, ज-, ज-, बेसिकली जंगली, सैवेजरी और बारबेरिज्म का मतलब। सो ये नॉमेनक्लेचर दिखाता है कि वो बाकी लोगों को काफ-, अपने से काफी इंफीरियर समझते थे। और एक और चीज की उनका जो भी सिस्टम है घुमा फिरा के उनके यहाँ पे जो फॉलो होता था कि ठीक है हमारे यहाँ पे तो फॉलो होता है मोनोथेइज्म, सिंगल गॉड को पूजा करना, तो यही सबसे सुपीरियर है, बाकी लोग जो मल्टीपल गॉड्स को पूजा करते हैं वो हमसे नीचे हैं, वो अभी एडवांस करके प्रोग्रेस करके हमारे तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, हम वो सबसे ऊपर हैं। हमारे यहाँ पे मोनोगैमी है तो ये सबसे बेहतर है, हमारे यहाँ पे साइंस, तो जो भी हमारे यहाँ पे वो सबसे बेटर है। जो उनका नाइनटीन सेंचुरी का विक्टोरियन इंग्लैंड था, विक्टोरियन इंग्लैंड का जो भी कस्टम्स था, जो कल्चर था, उसमें जिस चीज़ को वैल्यू दिया जाता था उसी चीज़ को सोच रहे हैं कि सबसे बेहतरीन है, विक्टोरियन सोसाइटी सबसे बेहतरीन थी, बाकी सारी सोसाइटीज इंफीरियर हैं, और वो विक्टोरियन सोसाइटी पहुँचने की कोशिश कर रही हैं, आने वाले कुछ सालों में वो प्रोग्रेस करते करते पहुँच जाएँगी। सो अपने कल्चर को सबसे सुपीरियर समझना और बाकी को इंफीरियर समझना, अपने से नीचा समझना, ये इनके क्रिटिसिज्म्स थे। बट क्रिटिसाइज तो देखिए, क्रिटिसाइज जब तक नहीं होगा तब तक नई थ्योरीज नहीं आएँगी। सो, आप लोगों ने मॉडर्न इंडिया में पढ़ा होगा कि जो मॉडरेट्स थे उनको क्रिटिसाइज करते करते we got extremists, नरम दल गरम दल। मॉडरेट्स क्या करते थे, prayer petition, you know British के सामने जाके प्रेयर भेजना कि डियर सर ये कर दीजिए, रेस्पेक्टेड सर प्लीज ये कर दीजिए। सो एक्सट्रीमिस्ट ने काफी क्रिटिसाइज किया कि ये भिखमंगा बनना बंद करो यार, भीख क्यों मांग रहे हो, जो लेना है लड़के लेंगे, ठीक है। सो ठीक है, फाइन, अच्छी बात है, लेकिन ये सोचना पड़ेगा कि एक्सट्रीमिस्ट्स में ये गुस्सा, ये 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 जो गुस्सा है या फिर ये आ, जल्दीबाजी, ये आई कहाँ से, वो क्यों सोचने लगे देश के बारे में? उसमें हाथ था मॉडरेट्स का। मॉडरेट्स ने पहले you know जो युवा पीढ़ी है उनको जगाया कि हमारे साथ गलत हो रहा है। तो जब युवा पीढ़ी जागी तो उन्होंने देखा कि यार गलत तो हो रहा है, लेकिन मॉडरेट्स जो कर रहे हैं उससे कुछ ज्यादा करने की जरूरत है, हमारे ताऊ चाचा दादाजी लोग ठीक से काम नहीं कर रहे हैं, हम थोड़ा ज्यादा जोर लगाने की जरूरत है। बट अगर ये इन्होंने इंडियन मासेस को पॉलिटिसाइज ही नहीं किया होता, इन्होंने अगर पॉलिटिकल you know knowledge उनको नहीं दी होती, जैसा कि गोपाल कृष्ण गोखले या फिर दादा भाई नौरोजी, इन लोगों ने किया अपने तरीके से। दादा भाई नौरोजी ने जो नो ड्रेन ऑफ वेल्थ और अन ब्रिटिश रूल इन इंडिया, ये सब जो किताबें लिखी, और उसके बाद फिर आ, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले ने जाके असेंबली में जो क्रिटिसाइज किया ब्रिटिश को। सो इनके काम के चलते ही, इनके काम के चलते ही एक्सट्रीमिस्ट का उदय हुआ, वरना एक्सट्रीमिस्ट कोई होते ही नहीं। इन्होंने लड़कों को जगाया, वही लड़के आगे जाके एक्सट्रीमिस्ट बने। ये इम्पेशेंट हो रहे थे, अपना आपा खो रहे थे। आपा इसलिए खो रहे थे कि मॉडरेट्स ने उन्हें जगाया था, वरना वो जागते नहीं। सो हमेशा ऐसा होता है, ऊपर आपको एक बिल्डिंग इमारत दिखती है, पाँच मंजिला इमारत, सो आपको फ्लोर सरफेस के ऊपर की पाँच मंजिल दिखती है, बट नीचे जो जमीन के नीचे बेस होता है जिसके ऊपर ये बिल्डिंग खड़ी है वो नहीं दिखता। तो वैसा ही है, मॉडरेट्स वो बेस थे जिसके ऊपर एक्सट्रीमिस्ट की इमारत खड़ी थी, या आने वाले पूरे नेशनल मूवमेंट की इमारत खड़ी थी मॉडरेट्स के ऊपर।
वैसे ही anthropology में क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट को आप जितना भी क्रिटिसाइज कीजिए, वही वो बेस थे जो जो जमीन के नीचे थे, जिसके ऊपर बाकी anthropology की इमारत खड़ी हो सकी। सो, इन्होंने, इनका ये अचीवमेंट था कि इन्होंने थ्योरीज दी, पहली बार स्टार्ट किया और फिर बाकी इनको क्रिटिसाइज करते करते बाकी थ्योरी आना आना शुरू हो गई और anthropology बढ़ता गया। कारवां बसते गए, हिंदुस्तान बनता गया उस तरह से। एंड uh, पहली थ्योरी है anthropology में क्लासिकल Evolutionism, और इसी थ्योरी की वजह से अठारह में ऑक्सफोर्ड में anthropology को पहली बार एक सेपरेट, एक अलग सब्जेक्ट का रुतबा मिला। सो शुरुआत इन्हीं से होती है, उसीलिए ये है इनका अचीवमेंट, ठीक है। एंड सो Classical Evolutionism का हमने मोटा मोटी सब कुछ देख लिया है। अब इंडिविजुअल जो बंदे हैं इनके बारे में थोड़ा देख लेंगे आने वाले वीडियोस में, थोड़ा टाइलर के बारे में देखेंगे। ज़्यादा कुछ हम कवर कर ही चुके हैं बट फिर भी देख लेंगे टाइलर के बारे में, थोड़ा मोड़ा फ्रेजर के बारे में और थोड़ा मोड़ा मॉर्गन के बारे में, इन तीनों के बारे में थोड़ा मोड़ा नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। तो हमारा क्लासिकल Evolutionism खत्म हो जाएगा, फिर हम चले जाएंगे नेक्स्ट स्कूल ऑफ थॉट जो कि है डिफ्यूशनिज्म में, ठीक है। ऑलराइट, सो अगर आप चाहते हैं कि मैं ये थ्योरीज के साथ में दूसरे टॉपिक्स पर भी वीडियो बनाऊं, लाइक आर्कियोलॉजी पार्ट जो है या जेनेटिक्स पार्ट जो है, uh, साथ में पैरेलली वो भी बनाते रहूं, तो नीचे कमेंट कर दीजिए। अदरवाइज मैं ऐसे ही फॉलो करूंगा कि यूनिट सिक्स के बाद यूनिट टू थ्री फोर फाइव पहले सोशल कल्चरल खत्म करूंगा, बाद में मैं आर्कियोलॉजिकल और जेनेटिक्स इन सब में जाऊंगा, ठीक है। So that will be all for tonight guys, thank you for watching. मेरा नाम चंद्रशेखर चौहान है। प्लीज़ अगर वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बहुत ही ज़रूरी है, वरना मोटिवेशन कहाँ से आएगी। सो, चलिए, गुड नाइट, बाय बाय।